Hello everyone, I hope you all are doing well and learning from my video. तो ये एक आर्टिकल है पॉलिटी के रिगार्डिंग। जैसे कि आपको पता है पिछले कई दिनों से हमारे आर्टिकल पब्लिश हुए हैं रिगार्डिंग जो हमारे न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है उसके रिगार्डिंग। तो हम उसके रिगार्डिंग सारी बात करेंगे, क्या है, क्या सिस्टम है इसके अंदर, क्या नहीं है। जैसे कि आपको ये पता है अट्ठाईस मई को इसका इनॉग्रेशन हो गया, जो कि हमारे किसके थ्रू है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के थ्रू हुआ है, ठीक है। और आपको पता है इसके अपोजिशन में, इसके अगेंस्ट में कि ये इसका इनॉग्रेशन क्यों कर रहे हैं, वो उन्नीस पार्टी थी इसके अपोजिशन में, और इसके साथ साथ इसको इसलिए भी इसके अपोजिशन में थी कि जो 28 मई को इसको किया जा रहा है ना, इस दिन V D Savarkar, V D Savarkar की बर्थ एनिवर्सरी थी, तो इससे भी इसको रिलेट किया जा रहा था बर्थ एनिवर्सरी से, तो इसलिए भी इसके अगेंस्ट में थे। तो ये इसकी पूरी पूरी कहानी होगी जो कि मैं शॉर्ट एंड सिंपल में बताया जितने भी इश्यूज इसके अंदर आए थे। तो उसके साथ साथ जो हमारी न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है उसके अंदर कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं आपको बता देती हूँ। जो न्यू पार्लियामेंट है हमारा और ओल्ड पार्लियामेंट है, जैसे आपको पता है ओल्ड हमारा सर्कुलर में था, न्यू हमारा ट्रायंगल में है। अब ओल्ड के अंदर लोकसभा, राज्यसभा और जो हमारे इकट्ठ ज्वाइंट मीटिंग बैठते हैं उनकी अलग-अलग सब कुछ थी। तो इसके अंदर क्या है, जो लोकसभा उसमें एट एटी एट सीट है और राज्यसभा है थ्री एटी फोर हमारे सीट देखने को मिल जाते हैं। इवन लोकसभा का जो हमारा सिंबल है वो हमारा पिकॉक है जो कि नेशनल बर्ड है। राज्यसभा का हमारा नेशनल फ्लावर है लोटस, और सेंट्रल जो लॉन्च है उसका हमारा बनियान ट्री है, नेशनल ट्री। इसके अंदर total area sixty, sixty four thousand five hundred square metre का हमारा लगा है, और इसके अंदर ये सारे हैं लोकसभा और राज्यसभा। अगर यहाँ सेंट्रल जो हमारी ज्वाइंट मीटिंग अगर बैठेगी तो जो हमारी लोकसभा है वहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी टू, लोगों की कैपेसिटी है कि इतने सारे लोगों को ये एक साथ इसमें बिठा सकते हैं। तो हमारे जो ज्वाइंट मीटिंग होंगी, सेशन होंगे, वो इसके अंदर होंगे, ठीक है। इवन जो नेशनल एम्बलम है इसके रिगार्डिंग भी एक इशू चला था कि ये थोड़ा एग्रेसिव वे में, तो इसके सेंटर में ये इसको एग्रेसिव वे में क्यों बिठाया है, तो ये इशू भी था एक बहुत बड़ा, ठीक है। इसके साथ साथ जो हमारा न्यू पार्लियामेंट है इसमें nine, nine hundred seventy one crore का इन्वेस्टमेंट लगा है, और जो इसका कॉन्ट्रैक्टर है वो टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड है, एंड इसका जो आर्किटेक्टर है वो H C P design planning and management इसका आर्किटेक्टर है। तो ये हमारे पूरे पूरे जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है इसके बारे में हो गया, ठीक है। अब उसके साथ साथ आपको क्या पता होना चाहिए कि इसके रिगार्डिंग हमारी बात चली थी sengol की, ठीक है। sengol कि बीच में क्या बोला गया था कि इसमें क्या है, sengol को लगाया गया है, sengol जैसे कि आपको ये दिख रहा है sengol। तो sengol हमारा क्या था, हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो sengol को हम, जो नाम है sengol, इसकी हिस्ट्री हम बात करेंगे। sengol को हम बोलते हैं स्कैप्टर, ठीक है, स्कैप्टर। तो स्कैप्टर sengol है, ये एक तरह से हमारी एक बहुत लंबी सी स्टिक होती है और यहाँ पे नंदी महाराज होते हैं जो कि नंदी जो कि हमारे न्याय को दर्शाते हैं, और इसके अंदर बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बनी हुई हैं। ये हमारे गो-, गोल्ड और सिल्वर से बना हुआ होता है, ठीक है। इसको इंस्टॉल किया है, कहाँ पे इंस्टॉल किया है, जो हमारा, अ, पार्लियामेंट है ना, वहाँ पे जो बैठता है, जो हमारा स्पीकर बैठता है, स्पीकर की सीट के साइड में इसको इंस्टॉल किया है। इसके रिगार्डिंग हमारी ये बात है। एंड उसके बाद हमारा क्या है, जो हमारा sengol है, sengol क्या दर्शाता है कि एक हमारा सिंबल तो है, उसके साथ साथ इंडिया की आइडियोलॉजी, इंडिपेंडेंस, ये चीज़ ये दर्शाता है। इंडिपेंडेंस, ये इंडिया जो है डाइवर्स है, सॉवरेनिटी हमारी है, इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा हेरिटेजेस वगैरह है, तो इन सारी चीज़ों को ये एक तरह से दर्शा रहा है, ठीक है। इनकी ये सारी बात हो गई। अब हम इसकी हिस्ट्री की बात करेंगे तो ये जो इसका इतिहास है वो क्या है, उससे पहले आप जानने से पहले ये जानो कि जब 1947 में देश आज़ाद हुआ था तो 14 अगस्त को हमारी एक मीटिंग हुई थी, उसमें क्या था, जो लॉर्ड माउंट है, ठीक है, लॉर्ड माउंट है जिसने हमें ये सारी पावर दी थी कि इंडिया हमारे हाथ में आ गया, तो इन्होंने कहा था कि आपको हम पूरा आपको आपका भारत आपको दे रहे हैं जो जवाहरलाल नेहरू है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू, तो हमें उसके याद के लिए कुछ तो ऐसा गिफ्ट होना चाहिए कि हम आपको क्या दें जिससे याद रहे कि आपका देश आज़ाद हो गया। तो उस टाइम पे क्या हुआ था, जो, जो जवाहरलाल नेहरू है ना, उन्होंने बात की थी, ठीक है, किससे बात की थी, सी राजा गोपालचार्य, ठीक है, गोपालचारी, इससे बात की थी। तो इन्होंने ये सजेस्ट किया था sengol के बारे में कि sengol को हम ले सकते हैं, क्योंकि sengol के अगर इतिहास की बात करेंगे, एक, अ, मतलब नॉर्मली बात करेंगे तो sengol तमिल वर्ड से डिराइव हुआ है, ठीक है, तमिल वर्ड से डिराइव हुआ है। और sengol का जो तमिल वर्ड है सैमी मतलब है, और सैमी को अगर हम कहेंगे तो ये राइटिशियस, राइटिशियस जो इसका मीनिंग होता है, राइटिशियस की सही चीज़ है। तो और ये गोल्ड और सिल्वर से बना हुआ है, और ये मतलब, अ, बहुत सारे डेकोरेट होता है, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ से, बहुत महंगे महंगे स्टोन से, इसलिए जो, अ, जो सी राजागोपालचारी है उन्होंने ये सजेस्ट किया था। और जवाहरलाल नेहरू ने जो हमारे जब देश आज़ाद हुआ था तो लॉर्ड माउंट से यही लिया था। और उसके साथ साथ आपको क्या पता होना चाहिए इसका जो इतिहास है कि इसी को क्यों लिया था, क्योंकि जो सी गोपालचार्य है उन्होंने बताया था कि जो चोला एम्पायर है उससे प्रभावित होते हुए इसको लिया था। क्योंकि चोला एम्पायर में क्या होता था, sengol को बहुत ज़्यादा वो माना जाता था। क्यों माना जाता था, क्योंकि ये एक तरह से, अ, जो जितने बड़े बड़े सेरेमनी ओकेशंस होते थे, ठीक है, जो, जो एक तरह से रिप्रेजेंट करते थे कि ये जो राजा है इसकी अथॉरिटी है इस एरिया पे, कि इसी का वो चलेगा और यही एक बहुत बड़ा एम्पीरियर किंग है यहाँ का, यही रूल कर रहा है, यही एक तरह से, अ, डायनेस्टी बोलते हैं ना साउथ इंडिया की, वही है, इन्फ्लुएंस कर रही है पूरे एरिया के ऊपर, वो उस चीज़ को दर्शा रहा है। और इसके अंदर क्या होता था, अगर ये चोला एम्पायर में एक किंग, ठीक है, एक एम्पायर दूसरा अगर बन रहा है तो उसको यही दे के दर्शाया जाता था कि ट्रांसफ़र ऑफ पावर इसके थ्रू हो गई है। तो इसी के through transfer of power India के लॉर्ड माउंट ने जब की थी ना इंडिया के साथ, तो इसको देख के की गई थी, ठीक है। ये इसकी हिस्ट्री है, इतनी छोटी सी है और इतना ही इनफ है आपके लिए। बट और एक चीज़ और याद करो, ये हमारा कब होता था, नाइन्थ से लेके थर्टीन सेंचुरी के अंदर देखे गया था, सी ई के अंदर देखा। और ये कहाँ पे, जो हमारे साउथ साइड है ना इंडिया की, वहाँ पे देखा गया था, जो तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ओडिशा, श्रीलंका, वहाँ पे ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। और एक तरह से ये एक तरह मिलिट्री पावर को भी दर्शाता था, ठीक है, मिलिट्री पावर हो गई, मैरीटाइम हो गए, एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी हो गई, कल्चरल हेरिटेज, इन सारी चीज़ों को ये बताता है, जितनी भी सारी चीज़ें हमारे इंडिया के अंदर आज के टाइम पे है। और ये ट्रांसफ़र ऑफ पावर के टाइम पे एक राजा दूसरे राजा को देता था, जो कि इनका ट्रेडिशन फॉलो किया जाता था। अब अगर मैं बात करूँ sengol बनाया किसने था, ठीक है, तो sengol की जब हमारी बात आती है तो इसको डिज़ाइन किया था, क्राफ्ट किया था। किसने क्राफ्ट किया था? वुमिद, ठीक है, वुमिद बंगारू चेट्टी, इन्होंने इसको डिज़ाइन किया था, जो कि हमारे मद्रास के थे, ठीक है, मद्रास चाइना, और ये आज भी हैं, मतलब मरे नहीं हैं। तो इन्होंने, और इन्होंने सिर्फ क्राफ्ट किया था और इनको बनाया दो अलग आदमियों ने बनाया था जिन्होंने इसको बनाया था, मेड बाय दो अदर, दो, दो अदर आदमी थे, उन्होंने इसको बनाया था। तो इसका ये sengol की ये हिस्ट्री है। अब हम बात करेंगे कि इसको आज के टाइम पे नाउ इसको क्यों इंस्टॉल किया गया है। जैसे कि आपको पता है 1917 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो लॉर्ड माउंट, जो माउंटबेटन थे उन्होंने देश आज़ाद पे इसको दिया था और ट्रांसफ़र ऑफ पावर की तरह इसको दर्शाया था। उसके बाद नेहरू ने इसको दिल्ली के अंदर रखा था काफ़ी टाइम के लिए। उसके बाद इसने क्या, जो इलाहाबाद है ना प्रयागराज, वहाँ पे इसको भेज दिया था। और वहाँ पे कहा जो आनंद भवन म्यूजियम है वहाँ पे इसको रख दिया था, ठीक है, आनंद भवन म्यूजियम के अंदर। उ-, उस टाइम के बाद से अब तक ये वहीं पे रखा हुआ है। और जो ये आनंद भवन म्यूजियम है ना, ये नेहरू के फादर ने बनाया था, कब, 1930 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया था। और ये एक तरह से हिस्ट्रिकल जो लेगेसी है इंडिया की, जो फ्रीडम के टाइम पे लड़े गए थे, वहाँ पे ऐसी ऐसी चीज़ों को रखा गया है, जो कि हमारा 7 डिकेड से चल रहा है, 70 साल से हमारा अब आज तक रनिंग में ये म्यूजियम, और यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो आज के टाइम पे जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है ना, वहाँ पे इसको इसलिए इंस्टॉल किया गया कि ये हमारे हिस्टोरिकल मीनिंग को दर्शा रहा है कि हमारा देश इसके थ्रू आज़ाद हुआ था, हिस्टोरिकल मीनिंग दर्शाएगा। उसके साथ साथ ये हमें एक मैसेज प्रोवाइड करेगा कि इंडिया के अंदर ट्रेडिशन वैल्यू बहुत है, ठीक है, cultural heritage, respectful plurality, secularism, सारी चीज़ों को दर्शाएगा। तो इसलिए इसको sengol को रखा गया है। अब उसके साथ साथ एक हमारे pendulum की बात चल रही है। तो अब pendulum क्या है? ए, ए Foucault pendulum swing inside the new parliament. तो इसका क्या मीनिंग है कि इसको क्यों इंस्टॉल किया गया है, हम उसके रिगार्डिंग बात करेंगे, ठीक है। अब Foucault pendulum की बात करते हैं तो ये अभी कॉन्स्टिट्यूशन गैलरी, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की बहुत बड़ी गैलरी है ना, उसके अंदर इसको रखा गया है कि जो हमारा नया पार्लियामेंट है इसको इंस्टॉल किया गया है। और एक तरह से ये किसने डिज़ाइन किया है, जो हमारे national council of science museum है उन लोगों ने इसको डिज़ाइन किया है, जो कि कोलकाता से है, ठीक है, उन्होंने इसको डिज़ाइन किया। और एक तरह से ये जो हमारा फो-, फॉकॉल्ट है, इसका नाम किसके उससे आया था, फॉकॉल्ट का जो नाम आता है लियोन फॉकॉल्ट, लियोन फॉकॉल्ट के नाम पे इसका नाम दिया गया है, जो हमारा pendulum है। ये हमारा 1819 से लेके 1868 में हमारा जो पर्सन था उसने इसको बनाया था। सबसे पहले ये फ्रेंच फिजिशियन था जिसने इस अपरेटस को नाइनटीन सेंचुरी के अंदर बनाया था, इसलिए इसके नाम पे इसको नाम दिया है। और ये एक तरह से सिंपल डिज़ाइन में बनाया हुआ है और ये क्या दर्शाता है, ये हमारा अर्थ की रोटेशन को दर्शा रहा है, ठीक है। अर्थ हमारा रोटेट करेगा। जैसे कि आपको पता है कि हमारी पृथ्वी है, अगर ये यहाँ पे लगा हुआ है तो ये स्लो स्लो घूमेगा जितनी स्पीड में हमारा अर्थ घूमता है। और अगर इसको कहीं और लगा देंगे, जैसे सेंटर में लगा है, तो वहाँ पे इसकी स्पीड इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज, तो अलग-अलग देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे एक तरह से स्पीड हमारी सही है कि वो बता रहा है कि हमारे कैसे पृथ्वी घूम रही है, उसको अर्थ की रोटेशन को ये दर्शाता है। ये हमारा foucault pendulum है, ठीक है। अब हमारी बात चलेगी, एक और हमारा आर्टिकल पब्लिश हुआ है जो कि बता रहा है a new house again in red stone. तो ये क्या, इसके अंदर क्या कॉन्टेक्स्ट है, जैसे आपको पता है 75 ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस हमारा हो गया है और उसके बाद भी India as a witness work किया है कि जिसने अभी 28 मई को न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग बनाई है। जैसे कि आपको पता है जो हमारी ओल्ड वाली बिल्डिंग थी तो वो एक तरह से हमारी बहुत सेंचुरीज पुरानी है, जो कि कॉलोनियल ईरा, जो हमारी ब्रिटिश ईरा है उसको दर्शा रही है। तो उसके बाद इंडिया ने फाइनली अपना इंडिपेंडेंस जो इंडिया ना उसके लिए नया स्ट्रक्चर, न्यू पार्लियामेंट, ये तो हमारे ब्रिटिश ने दी थी ना ओल्ड बिल्डिंग, तो उसको दर्शाने के लिए एक तरह से अपना ये बनाया है, ठीक है। अब हम इसमें बात करेंगे कि हिस्ट्री क्या है ओल्ड पार्लियामेंट की, ठीक है, ओल्ड पार्लियामेंट की हिस्ट्री क्या है। अब सबसे इंपॉर्टेंट हमारा ये हो जाता है। अब जो ओल्ड पार्लियामेंट हाउस है ना उसकी हमारी हिस्ट्री की अगर मैं बात करूँ तो इसकी जो आपको पता है ये सर्कुलर फॉर्म में है। अब ये सर्कुलर फॉर्म है तो इसका डायमीटर जो है 560 फीट इसका डायमीटर है। और इसको डिज़ाइन किसने किया था, हर्बर्ट बेकर और सर एडविन ल्यूटिनेस ने। और इसकी जो नींव रखी गई थी ना वो ब्रिटेन के ड्यूक कनॉट थे जिन्होंने इसकी फाउंडेशन स्टोन रखा था इस पार्लियामेंट का। और ये फाउंडेशन स्टोन कब रखा था, 1921 में रखा था। और क्या डेट थी, 12 फरवरी को इसको रखा था। उसके बाद अगर बताया जाता है कि जो पुराने डॉक्यूमेंट को देखते हैं तो उनके थ्रू पता चलता है जो इसकी सेरेमनी हुई थी सबसे बड़ी, वो 18 जनवरी 1927 में इसकी सेरेमनी हुई थी, जिसको जिस दिन ये मतलब मैजेस्टिक बिल्डिंग को ओपन किया गया था और इसको काउंसिल हाउस के नाम से भी बोला गया था उस टाइम पे। तो ये इसकी ओल्ड पार्लियामेंट की हिस्ट्री है। अब उसके साथ साथ आपको क्या पता होना चाहिए कि अभी जो न्यू पार्लियामेंट हाउस की हमें, जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है इसकी हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है, न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, इसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि ये हमारी पूरे पूरे टेन डिकेट्स पुरानी हमारी जो ओल्ड पार्लियामेंट बिल्डिंग है, ठीक है, आप इतनी पुरानी होगी तो वहाँ पे बहुत सारी दिक्कत देखने को मिलती है। तो जो हमारी ओल्ड थी ना उसमें नैरो स्पेस देखने को मिलता था, ठीक है, बहुत कम स्पेस था क्योंकि उस टाइम पे बहुत कम लोगों के लिए बनी थी। और इसको पता है अब नैरो स्पेस है उसके लिए भी बहुत बार कहते तो इसको एक्सपेंड किया गया था, काफ़ी बार एक्सपेंड किया गया था। पहली बार तो 1956 में इसके अंदर दो फ्लोर ऐड करे गए थे, दो फ्लोर इसके अंदर नए बनाए गए थे जिसमें और भी स्टाफ बन सके और भी अदर ऑफिस आ सके। उसके बाद 1956 के बाद 1975 में इसके अंदर और भी ऑफिस जो थे उनको ऐड किया गया था। अदर ऑफिस भी इसके अंदर ऐड किया गए थे, उनके लिए स्पेस बनाया गया था। इवन 2002 में जो पार्लियामेंट लाइब्रेरी भी हमारी इसके अंदर बना गई दी थी कि इसके अंदर एक लाइब्रेरी बन गई थी पार्लियामेंट की, तो इसके अंदर कॉम्प्लेक्स ये भी ऐड हो गया था। तो ये सारी सारी चीज़ें हमारी हमने इतनी बार इसको एक्सटेंड करने की कोशिश कर ली, एक्सपेंड किया है, उसके बाद भी ये दिक्कत नहीं सुलझी। दूसरी हमारी सबसे बड़ी इशू देख लें, lack of state of art utilities. जो हमारी आर्ट यूटिलिटीज़ है उसमें हमें दिक्कत देखने को मिल रही है कि बहुत कम है, जैसे कि इसके अंदर मॉडर्न फैसिलिटी नहीं है, ठीक है, मॉडर्न फैसिलिटी नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है, इवन कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारी सारी चीज़ें देखने को मिल रही है कि ऐसे नहीं है। इवन एकॉस्टिक हॉल है जहाँ पे क्या है, जो साउंड है ना उसकी भी दिक्कत देखने को मिल रही है, तो ये सारी दिक्कत थी। तो आर्ट ऑफ यूटिलिटीज इसमें बहुत कम है। इवन डिस्ट्रेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है, डिस्ट्रेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। अब ये इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्ट्रेस क्यों है? जैसे कि आपको पता है कि ये मल्टीपल टाइम इसको मतलब इसकी स्पेस को अ, अ, मतलब बढ़ाया गया है, उसके साथ साथ उसको रिपेयर भी किया गया है, ठीक है। उसके बाद भी क्या देखने को मिल रहा है, कभी भी कहीं पे छेड़ते हैं तो वहाँ से वो झड़ जाती है। इवन आप कोई वेब और वायर्स देखेंगे तो ये ऊपर से दिखते हैं, जो कि दिखने में अच्छी नहीं दिख रही, तो इनमें इसके रिगार्डिंग में दिक्कत देखने को मिल रहा है। इवन 2012 में क्या हुआ था, ये डिस्ट्रेस इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से ये मीटिंग जो पार्लियामेंट की जो मीटिंग थी ना राज्यसभा की, इसको एक्सटेंड किया गया था, इसको आगे बढ़ा दिया गया था, क्योंकि यहाँ पे एसी डक्ट से ना स्मेल आ रही थी, बहुत गंदी स्मेल आई थी, जिसकी वजह से इसको आगे बढ़ा दिया था। तो ये सारी की सारी हमारी बात चल रही थी। अब प्लानिंग जो थी हमारी कब से चल रही है इसकी, ठीक है, प्लानिंग ऑफ न्यू पार्लियामेंट जो बिल्डिंग थी इसकी हमने कब से इसकी प्लानिंग स्टार्ट कर दी थी, तो इसकी प्लानिंग भी बहुत पहले स्टार्ट हुई थी जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग था, बट क्या था वो चीज़ हमारी हो नहीं पा रही थी। जैसा आपको पता है 2012 में ये मीटिंग एक्सटेंड हुई थी कि एसी डक्ट में से स्मेल आ रही है, तो उस टाइम पे जो हमारा स्पीकर था, कौन थी हमारे स्पीकर उस टाइम पे, मीरा कुमारी। तो इन्होंने ये बात रखी थी कि हमें क्या है एक ऑल्टरनेटिव वे ढूंढ लेना चाहिए, ऑल्टरनेटिव कॉम्प्लेक्स देख लेना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत सारी दिक्कत देखने को मिल रही है। उसके बाद 2015 में हमारा एक और स्पीकर आया था सुमित्रा, ठीक है, सुमित्रा महाजना, सुमित्रा महाजना, इन्होंने भी मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर है ना उनको बोला था कि हमें न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग की ज़रूरत है विद अ मॉडर्न फैसिलिटी, इसलिए इन्होंने इसमें बात की थी। इसके बाद क्या ये सारे इश्यूज चल रहे थे। उसके बाद 2014 में मोदी सरकार आ गई, उसके बाद ये मिशन है ना लेड किया गया था पीएम के थ्रू, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी उनके थ्रू। उसके बाद इसके लिए डिटेल प्लान बनाया गया कि हमें कैसा बनाना है, कैसे मॉडर्न फैसिलिटी चाहिए, तो इसको बिल्डअप करने के लिए इसके तहत स्टार्ट कर दिया गया पूरा का पूरा प्लान। और इवन इसकी जो फाउंडेशन नींव रखी गई थी वो 2020 में रखी गई थी। 2015 के बाद इसकी बातें स्टार्ट हो गई थी, पर 2020 दिसंबर में इसकी फाउंडेशन रख दी थी और अब जैसे आपको पता है 2023 28 मई को इसकी स्टार्ट हो गई है और अब जो आगे जो मीटिंग बैठेंगी वो सारी की सारी नई वाली के अंदर बैठेंगी। अब हमारी बात करते हैं इसके अंदर फीचर्स कि हमारी जो न्यू parliament building है इसके अंदर हमारे फीचर्स क्या क्या देखने को मिल रहे हैं। तो आपको जैसे पता है ये बहुत ज़्यादा मॉडर्न है हमें, ठीक है, मॉडर्न है, इसके अंदर स्पेस बहुत ज़्यादा है। जो लो, लोकसभा है उसमें 888 मेंबर देखने को मिल रहा है, राज्यसभा है उसके अंदर 384 मेंबर देखने को मिल जाते हैं। इवन ज्वाइंट एक्सटेंड भी हो सकती है, ठीक है। स्पेस यूटिलाइजेशन है क्योंकि ट्रायंगल उसमें बनाया गया है। इवन मॉडर्न टेक्नोलॉजी इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं, टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी अच्छी है। इवन जो लेटेस्ट ऑडियो विजुअल है ना, ऑडियो विजुअल हो गए, ये सारी बहुत अच्छी बेटर उसमें है। आर्ट एंड culture को दर्शा रहा है देश के, बहुत सारे अच्छे अच्छे आर्ट एंड culture यहाँ पे बने हुए हैं। और ये हमारे इसके अंदर फीचर्स है, उसके साथ साथ इसके अंदर सिग्निफिकेंस भी है। क्या क्या सिग्निफिकेंस है इसके अंदर? एक तरह से हमने क्या है रिप्लेस कर दिया कॉलोनियल इरा का जो है ना, ब्रिटिश का टाइम का जो हमारी पार्लियामेंट हाउस है उसको हमने रिप्लेस कर दिया है। उसके साथ साथ हमने आत्मनिर्भर भारत पे भी फोकस करा है, आत्मनिर्भर भारत पे भी फोकस करा है। और अब इसके साथ साथ आपको एक और चीज़ पता होनी चाहिए, जैसे अब मैंने आपको कंप्लीट पूरा पूरा बता दिया, इसके साथ आपको ये पता होना चाहिए जो हमारा न्यू parliament building है ना वो किसका पार्ट है, ठीक है। ये एक हमारा लार्जर प्लान है, बहुत बड़ा प्लान है रीडेवलपमेंट का, कौन सा, सेंट्रल विस्ता, ठीक है, सेंट्रल विस्ता का उसका ही एक तरह से पार्ट है। अब ये सेंट्रल विस्ता क्या है हम इस फोटो के थ्रू देखते हैं। अब सेंट्रल विस्ता प्रोजेक्ट हमारा बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि हमारी गवर्नमेंट के थ्रू चलाया गया है। इसके अंदर क्या है, ये एक तरह से रीडेवलप करेगा 3 kilometre long stretch from राष्ट्र, जो हमारा राष्ट्रपति भवन से है, इंडिया गेट से, जो हमारा राजपथ है यहाँ पे इसको है। इसके अंदर न्यू parliament building है जो कि बन के तैयार हो गई। कॉमन सेंट्रल सेक्रेटरीट है, इसको हम इम्प्रूव करेंगे। इवन जो न्यू रेजिडेंस बन रहे हैं पीएम एंड वाइस प्रेसिडेंट के यहाँ पे, इनको इनका भी इसी के अंदर है। और new building of PMO, PMO की भी एक न्यू बिल्डिंग इसके अंदर। तो ये चार हमारे सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के एक तरह से चीज़ें हैं। और जैसा आपको दिखा ये हमारी ओल्ड parliament building है और ये हमारी न्यू वाली इसके साथ में ही है और ये हमारा राजपथ है इंडिया गेट के सामने। तो ये हमारा सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। And thank you so much for watching my video.